ICC की cricket Committee के अध्यक्ष Anil Kumble ने साफ तौर पर कहा है कि जो उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय cricket में एक्स्ट्रा रिव्यू की, अतिरिक्त रिव्यू की जो सुविधा दी है वो इसलिए दी गई है क्योंकि इस वक्त कोरोना वायरस का दौर चल रहा है, अंपायरों की आवाजाही आने में दिक्कत हो सकती है। ऐसी स्थिति में जो लोकल अंपायर हैं, स्थानीय अंपायर हैं, उनको बहुत ज़्यादा अनुभव नहीं है अंतर्राष्ट्रीय मैचों का, खासकर Test cricket का अनुभव तो लगभग ना के बराबर है। तो ऐसी स्थिति में अगर उनको एक अतिरिक्त रिव्यू दिया जाता है तो वो cricket की बहाली के लिए बहुत ही अच्छा और सराहनीय कदम होगा। तो जाहिर सी बात है कि उन्होंने ये बड़ा साफ कर दिया है कि अनुभव, अनुभवहीन अंपायरों को तो आगे बढ़ाया जा रहा है, लेकिन उनकी अनुभवहीनता से Test cricket के मानदंडों पर कोई असर ना पड़े, इसका भी खास तौर पर ख्याल रखा जा रहा है। उनका साफ तौर पर मानना है कि अब जैसे ऑस्ट्रेलिया है, इंग्लैंड है, वहाँ पर निश्चित तौर पर अंपायरों की संख्या ज़्यादा है और इंग्लैंड में चार अंपायर हैं एलीट पैनल के, ऑस्ट्रेलिया में तीन अंपायर हैं और ये यहाँ तक मैं समझता हूँ कि भारत और बांग्लादेश को छोड़कर करीब करीब हर देश में एक ना एक एलीट पैनल का अंपायर ज़रूर है। तो ऐसी स्थिति में अब सवाल ये उठता है कि जब Test cricket होता है तो दोनों जो अंपायर होते हैं, फील्ड अंपायर, वो बाहर के देश के होते हैं, यानी तीसरी कंट्री के होते हैं, और वनडे में एक अंपायर जो होता है वो थर्ड नेशन का होता है और एक होस्ट नेशन से ताल्लुक़ रखता है। अब सवाल उठता है कि अगर ऑस्ट्रेलिया में या इंग्लैंड में कोई मुकाबला होता है जहां एलीट अंपायरों की कमी नहीं है, तो क्या ये नियम वहां लागू नहीं होगा? आ, समस्या तो वहाँ भी है, ऑस्ट्रेलिया में समस्या है, इंग्लैंड में तो और भी ज़्यादा समस्या है कोरोना वायरस की। तो वहाँ अगर बाहर से अंपायरों को अगर अलाउ नहीं किया जाता और वहीं के अंपायर से काम चलाया जाता है, तो क्या एलीट पैनल के सदस्य जो अंपायर होंगे वहाँ ज़्यादा संख्या में अंपायर मौजूद हैं? तो ऐसी संख्या, ऐसी स्थिति में अगर ज़्यादा अंपायर वहाँ पर मौजूद होंगे तो फिर वहाँ अतिरिक्त रिव्यू सिस्टम का, अतिरिक्त जो रिव्यू है उसको करने का मतलब क्या है? ये कुछ चीज़ें क्लैरिटी नहीं है अभी तक ICC के इस विधान में, ICC Cricket Committee के इस फैसले में। तो क्या ये मान लिया जाए कि जब कोरोना वायरस का दौर खत्म हो जाएगा तो वापस हम Test मैचों में दो की जगह, दो की जगह जो अब तीन रिव्यू करने का फैसला किया गया है प्रतिपारी, वो वापस दो पर आ जाएगा? और क्या अंतर्राष्ट्रीय cricket में वनडे cricket हो या टी ट्वेंटी हो, वहाँ पर जो प्रतिपारी एक रिव्यू को अब दो करने की बात है, तो क्या वो वापस एक पर वो व्यवस्था आ जाएगी? इस पर भी बहुत ज़्यादा क्लैरिटी अभी तक नहीं की गई है। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर स्पष्ट किया गया है कि ये समस्या जो है, इस समस्या के निदान के लिए तात्कालिक कदम है ICC की cricket Committee का, क्योंकि ICC की जो cricket Committee ये मानती है कि अगर अंपायर अनुभवहीन होंगे तो उनको एक बैसाखी भी दी जानी चाहिए। बैसाखी है एक अतिरिक्त रिव्यू सिस्टम। आप क्या सोचते हैं इस राय से? अपनी राय से हमें अवगत ज़रूर कराएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।